आप देख रहे हैं Alpha Defence. Alpha Defence Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं सोशल मीडिया पर, फेसबुक, Instagram, ट्विटर और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defense इंग्लिश पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे तेजस मार्क वन ए को लेकर। तेजस मार्क वन ए को लेकर दो बड़े अपडेट आ रहे हैं। पहला अपडेट Tejas Mk1A की डील को लेकर है। कल 3 फरवरी 2021 को 83 LCA Tejas Mk1A को लेकर डील साइन कर ली जाएगी, यानी कि यहाँ से 36 महीने के अंदर LCA Tejas Mk1A अपनी असेंबली लाइन से रोल आउट होना शुरू हो जाएंगे। और दूसरी अपडेट इस फाइटर जेट के प्रोडक्शन को लेकर ही है। आज रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एलसीए तेजस डिवीजन का दूसरा प्लांट इनॉग्रेट कर दिया है, यानी कि आने वाले कुछ समय में ही LCA Tejas Mk1A के लिए एक और असेंबली लाइन बनकर तैयार हो जाएगी। अभी आप अपनी स्क्रीन पर इसी असेंबली लाइन की फोटोग्राफ देख सकते हैं। ये असेंबली लाइन साल के 8 फाइटर जेट अपने पहले चरण में रोल आउट करने में सक्षम होगी। हालांकि इसका प्रोडक्शन रेट बाद में बढ़ाया जा सकेगा। अगर अभी की प्रोडक्शन कैपेसिटी की बात की जाए तो इस समय H A L L C A division से 8 एयरक्राफ्ट रोल आउट कर सकता है, वहीं किरण हैंगर से 4, यानी कि करंट प्रोडक्शन कैपेसिटी 12 एयरक्राफ्ट पर ईयर की है। लेकिन आने वाले कुछ समय में ट्रेनर एयरक्राफ्ट भी रोल आउट किए जाएंगे। जी हाँ, एच टी टी फोर्टी और H J T thirty six Sitara भी कुछ समय के बाद में प्रोडक्शन में जाएंगे और उसके हिसाब से एच ए एल की production capacity 16 Tejas Mark one A per year की हो जाएगी। जब हम बात करते हैं LCA Tejas Mk1A की, तो इसमें जो 83 का नंबर है, इसमें 10 एयरक्राफ्ट ट्रेनर एयरक्राफ्ट हैं और रिमेनिंग 73 एयरक्राफ्ट फाइटर जेट्स हैं। रिपोर्ट्स के हिसाब से ट्रेनर एयरक्राफ्ट का प्रोडक्शन तेजस मार्क वन ए के प्रोडक्शन से पहले खत्म कर लिया जाएगा और 16 एयरक्राफ्ट पर ईयर के हिसाब से 73 एयरक्राफ्ट ऑलमोस्ट साढ़े चार साल में कंप्लीट कर लिए जाएंगे। लेकिन यहाँ पर एक और कैच है। इनॉग्रेशन के समय एच ए एल के चेयरमैन और managing director mister R Madhavan बोल रहे थे कि ये फेज 1 है। इसका मतलब है आने वाले समय में एच ए एल की प्रोडक्शन कैपेसिटी और ज्यादा बढ़ाई जाएगी। थियोरेटिकली कोशिश की जा रही है कि जैसे जैसे ऑर्डर मिलता जाए वैसे वैसे प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाई जाए। वैसे भी अगले साल नासिक असेंबली लाइन अपने ऑर्डर्स कंप्लीट कर लेगी और कुछ समय पहले डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने इस असेंबली लाइन को भी मॉडिफाई करने के पैसे अप्रूव किए थे, यानी कि आने वाले समय में LCA Tejas Mk1A की असेंबली बिल्कुल सटीक टाइमलाइन के साथ की जाएगी। और अब बात कर लेते हैं LCA Tejas Mk1A से रिलेटेड एक और अपडेट के बारे में। वैसे इसे अपडेट नहीं कह सकते हैं, लेकिन कुछ इंसाइट जो निकल कर आ रही है वो भी काफी इंटरेस्टिंग है। इस साल Aero India 2021 के दौरान डिस्प्ले पर एल एस पी थ्री एयरक्राफ्ट होगा। ये वही एयरक्राफ्ट है जिसके ऊपर सबसे ज्यादा हाई एंगल ऑफ अटैक्स पर टेस्ट किए गए हैं। इसको 8.5 जी तक की मनूवर पर टेस्ट किया गया है।
और अब इस समय इस एयरक्राफ्ट की इलेक्ट्रॉनिक्स को मॉडिफाई किया जा रहा है। अगर डॉट्स को कनेक्ट किया जाए तो समझ में आता है कि ये एयरक्राफ्ट ही LCA Tejas Mark 1A के लिए पहली टेस्ट बेड होगा। हालांकि चांसेस हैं कि एक या दो और एयरक्राफ्ट इस रिक्वायरमेंट के लिए मॉडिफाई किए जाएं। अभी आप अपनी स्क्रीन पर इस एयरक्राफ्ट को स्टैटिक डिस्प्ले पर देख सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा कि एरो इंडिया के दौरान आपको इस एयरक्राफ्ट की क्लोजअप फोटोग्राफ्स लाके दे सकूं। अब बात कर लेते हैं LCA Tejas Mark 1A के गिव अवे मॉडल को लेकर। हम लोगों ने इस कॉन्टेस्ट के दौरान जो ट्विटर पर तीन क्वेश्चन पूछे थे उसके सही आंसर बहुत लोगों ने दिए हैं और इसको लेकर लकी ड्रॉ आज रात साढ़े नौ बजे के आसपास हम लोग डिक्लेयर कर देंगे। अगर आप अभी भी इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप ट्विटर पर जाकर Alpha Defense और थ्री डी प्रिंट इंडिया के ट्विटर हैंडल्स को फॉलो करके तीनों सवाल के सही आंसर साढ़े नौ बजे से पहले तक दे सकते हैं और उसके तुरंत बाद हम लोग रिजल्ट्स डिक्लेयर कर देंगे। याद रहे, प्री रिक्विजिट में आपको Insta अकाउंट्स भी फॉलो करने हैं। ये सारे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके साथ आज के इस वीडियो में रखते हैं केवल इतना ही।
आपको क्या लगता है बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defense. धन्यवाद। जय हिंद।